गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम लोग ज्योग्राफी का अध्ययन कर रहे थे टॉपिक वाइज। उसमें सबसे पहले हम लोग क्या देखे थे, तो हम लोग जियोमॉर्फोलॉजी का अध्ययन कर चुके हैं। उसके बाद क्या देखे थे हम लोग, क्लाइमेटोलॉजी, फिर ओशनोग्राफी देख चुके हैं और उसके बाद पर्यावरण ज्योग्राफी भी देख चुके हैं। और जब हमारे यूट्यूब चैनल पर प्लेलिस्ट में देखिएगा तो ज्योग्राफी का एक स्पेशल टॉपिक मिलेगा और उसमें ये सब मिल जाएंगे आपको, बहुत सारे वीडियो हैं। अब उसके बाद हम लोग देख रहे थे Population Geography और उसका ये पार्ट थ्री है, जिसमें आज हम लोग क्या देखेंगे, जनसंख्या वृद्धि यानी पॉपुलेशन ग्रोथ। तो देखते हैं, सबसे पहले देखिए, यह बार बार क्वेश्चन आता है कि पहले कितनी आबादी थी, आज कितनी आबादी है। तो देखिए, ईसा के प्रथम शताब्दी में विश्व की जनसंख्या लगभग तीस करोड़ थी। कब बात हो रही है, तो प्रथम शताब्दी यानी कनिष्क के समय की बात है, जो सत्रह सौ पचास में बढ़कर छिहत्तर करोड़ हो गई। अठारह सौ ईस्वी में बढ़कर विश्व की जनसंख्या पहली बार एक अरब कब होती है, तो अठारह सौ ईस्वी में, उन्नीस सौ में डेढ़ अरब, उन्नीस सौ तीस में दो अरब और अभी तो देख ही रहे हैं आठ अरब हो चुकी है। तो देखिए यहाँ पर सोलह सौ पचास में जहाँ जनसंख्या पचास करोड़ थी, और यहाँ देखिए सबसे पहली बार छः अरब कब होती है, पाँच अरब दुनिया की आबादी, जिसके बाद क्या मनाया जाता है, पॉपुलेशन डे। बताइए कब मनाया जाता है, तो उन्नीस सौ सतासी में पहली बार दुनिया की आबादी पाँच अरब होती है, सतासी मात्र बारह साल में यानी उन्नीस सौ निन्यानवे में छः अरब, दो हज़ार छः में साढ़े छः अरब, दो हज़ार बारह में सात अरब और अभी दुनिया की आबादी लगभग आठ अरब के करीब है। यहाँ देखिए जनसंख्या वृद्धि में योगदान देने वाली तीन प्रमुख घटनाएं कौन कौन, पहला कृषि का विकास हो गया, दूसरा औद्योगिक क्रांति और तीसरा का चिकित्सीय क्रांति, यानी इस पर मृत्यु पर विजय पा लिया गया। तो क्या होगा, नॉर्मल सी बात है, लोगों का जीवन प्रत्याशा बढ़ जाएगा, जीवन जीने की आयु है वो बढ़ जाएगी, तो नॉर्मल बात है जनसंख्या बढ़ जाएगी। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में विश्व की जनसंख्या एक दशमलव छः अरब थी, जो इक्कीसवीं शताब्दी के आरंभ में छः दशमलव एक अरब हो गई है। विश्व में जनसंख्या का वितरण देखिए, सबसे अधिक एशिया में इतना बड़ा है, कितना, लगभग साठ परसेंट, और उसके बाद दूसरे नंबर पर यूरोप ग्यारह परसेंट यूरोप है, और यूरोप के से भी कम तो दक्षिण अमेरिका में और अफ्रीका में, दोनों में लगभग आठ आठ परसेंट है। और अफ्रीका सॉरी यह है अमेरिका, अमेरिका और अमेरिका नहीं दक्षिण अमेरिका और उत्तर अमेरिका, ये दोनों की आबादी लगभग बराबर है, यानी लगभग पाँच पाँच, नहीं ऐसे भी नहीं, गलती लिख दिया है। एशिया में साठ परसेंट, उसके बाद से उससे कम यूरोप में ग्यारह परसेंट, फिर सब अफ्रीका में आठ परसेंट, अफ्रीका से भी कम उत्तर अमेरिका और दक्षिण अमेरिका की आबादी लगभग बराबर है। और सबसे कम कहाँ तो ऑस्ट्रेलिया में मात्र तीन करोड़ आबादी पाई जाती है। यही न क्षेत्र है। यहाँ देखिए विश्व का महाद्वीपीय जनसंख्या वितरण व प्रतिरूप देख लेते हैं। तो अफ्रीका में उप सहारा क्षेत्र है, तो यहाँ पर उप सहारा क्षेत्र उत्तरी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका, पूर्वी अफ्रीका, मध्य अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका, बस यही सब हम लोग को याद करने वाली बात है। और इसमें जन्म दर सबसे अधिक किस क्षेत्र में मिलेगा? जहाँ पर कांगो होगा जो गुनिया है। कैसे अफ्रीका का मैप है इसी तरह का, सॉरी इसी तरह का ना है, यह गुनिया की खाड़ी, यहाँ पर नाइजर है, नाइजीरिया है, गिनी का तट है, वाली बात हो रही है। सबसे अधिक आबादी का जो परसेंटेज है जन्म दर आपको यही मिलेगा, कितना है तो उनचालीस, और मध्य अफ्रीका में नाइजीरिया वाले में चवालीस। तो यही क्षेत्र दोनों है, तो ये हम लोग को उतना काम का नहीं है। आगे बढ़ते हैं उत्तर अमेरिका में देखिए, तो उत्तर अमेरिका में कौन कौन क्षेत्र आएगा? उत्तरी अमेरिका, सॉरी अमेरिका में उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिकी, लैटिन अमेरिका एवं कैरेबिया, यानी कि यह सेंट्रल अमेरिका की बात हो रही है, और मध्य अमेरिका। तो इसमें, इसमें मुख्य रूप से कौन आएगा? लैटिन अमेरिका और कैरेबियाई देश में तो मुख्य रूप से वह टापू जो वेस्ट इंडीज क्रिकेट खिलाड़ी लोग नहीं क्रिकेट खेलने नहीं आता उसकी बात हो रही है। और मध्य अमेरिका में पनामा, होंडुरास और बहुत सारे देशों का नाम है, उसमें लगभग सात देश आते हैं। देखते हैं आज कौन कौन से देश है उसको पहले, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। क्लियर? देखिए हम लोग आ चुके हैं और यह मध्य अमेरिका है। मध्य अमेरिका में देश देखिए कौन कौन से, इतना सारा यही देश है। कौन कौन मध्य अमेरिका में? Panama, Costa Rica, Nicaragua, Guatemala, इतने सारे देश आते हैं। कहाँ के देश हैं सब? तो मध्य अमेरिकी देश हैं। और भी देश है छोटे छोटे, होंडुरास, अल सल्वाडोर, बेलीज आदि देश है सब। कहाँ के सब? मध्य अमेरिकी देश हैं। तो कितने हैं? Belize, Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, Costa Rica, Panama, ये सब मध्य अमेरिकी देश है। ऊपर मैक्सिको है। और ये आगे बढ़ते हैं देखिए, और यह उत्तर अमेरिका है। तो उत्तर अमेरिका में मुख्यतः तीन देश आते हैं, कनाडा, कनाडा और ऊपर होगा एक कनाडा, यह कौन है? तो उनचासवीं पैरेलल लाइन है, तो कनाडा ऊपर, नीचे यूएसए और यह मैक्सिको, यहाँ पर क्यूबा, ये सब करीबियाई देश हैं। यहाँ पर छोटे छोटे बहुत सारे टापू मिलेंगे। और दक्षिण अमेरिका में, दक्षिण अमेरिका में देखिए, और यह इक्वाडोर पास हो रहा है, यानी कि इक्वेटर। तो दक्षिण अमेरिका में कौन कौन देश आएंगे आपको? तो Venezuela, Guyana, Colombia, Ecuador, Brazil, Peru, Bolivia, Paraguay. देखिए दो कंट्री बोलीविया और परागुए लैंड लॉक कंट्री है। उरुग्वे, अर्जेंटीना और चिली देश है। ये अटलांटिक महासागर है इसके ईस्ट वेस्ट में, सॉरी ईस्ट में, और इसके वेस्ट में पैसिफिक ओशियन। और यह कौन है? तो ये भूमध्य रेखा है। तो भूमध्य रेखा किस किस देश से होकर गुजरता है? देखिए, तो भूमध्य रेखा आपको दक्षिण अफ्रीका में तीन देश, कौन कौन? नाम ही है एक इक्वाडोर, दूसरा का कोलंबिया और ब्राजील। वेनेजुएला से होकर विषुवत रेखा नहीं गुजरता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है पूरी दुनिया में जनसंख्या का वितरण। तो ये हम लोग के कोई खास याद करने वाली तो है नहीं, आगे बढ़ते हैं। अफ्रीका में जन्म दर तथा मृत्यु दर दोनों सर्वाधिक है, तभी तो वहाँ पर जनसंख्या भारत की अपेक्षा कम बढ़ती है। अगर जन्म दर अधिक होता और मृत्यु दर निम्न तो, तो जनसंख्या कब के लोग भारत को पीछे छोड़ चुके होते हैं, लेकिन अभी भी भारत सिरमौर है। तो अफ्रीका में जन्म दर अधिक है और मृत्यु दर दोनों सर्वाधिक है। यही कारण है कि अफ्रीका में जनसंख्या वृद्धि दर अन्य सभी महाद्वीपों से अधिक है, क्योंकि जन्म दर बहुत अधिक है। यूरोप में जन्म दर मृत्यु दर से कम होने के कारण यहाँ जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि दर ऋणात्मक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अगर 50 बच्चे जन्म लेंगे और 100 वृद्ध मर जाएंगे तो क्या होगा, जनसंख्या घट ही जाएगी। जनसंख्या वृद्धि दर घटने के कारण निर्भर लोगों की संख्या में कमी और कुल कार्यशील जनसंख्या में वयस्कों की अधिकता के कारण आर्थिक विकास का उच्च होना जनसंख्या लाभांश कहलाता है। यह सामान्यतः जमा जनांकीय संक्रमण यानी डेमोग्राफिक ट्रांजिशन का दूरस्थ अवस्था है, अंतिम अवस्था है, जब जनन दर में काफ़ी कमी आने पर जनसंख्या में बच्चों का अनुपात घट जाता है एवं पहले से उपस्थित युवा कार्यशील जनसंख्या का अनुपात बढ़ा देते हैं। अब जन्म दर घट गया है तो क्या हो, जो है वो कमाने ही वाला रहेगा। जनसंख्या वृद्धि की गति रैखिक न होकर घातीय होती है, यानी पहले जनसंख्या बढ़ रही थी लेकिन अब न घटेगी, अब क्या होगा, घटने लगेगी। जन समूहन के आधार पर चार क्षेत्रों का क्रम दक्षिण पूर्व एशिया, पूर्वी एशिया, पश्चिमी यूरोप, पूर्व मध्य उत्तर अमेरिका आदि चार सबसे अधिक जनसंख्या वाले क्षेत्र हैं। यहाँ देखिए विश्व में जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति क्या रही है, तो पृथ्वी पर मानव का विकास आज से लगभग 10 लाख वर्ष पूर्व पूरा पाषाण काल में हुआ था। याद कीजिए पूरा पाषाण काल में हुआ था। उस समय विश्व में मनुष्यों की संख्या लगभग 1000 से भी कम रही होगी। इससे तो अधिक अभी भी आज भारत में ही लगभग 700 एशियाई बब्बर शेर हैं, माने मानव भी उसमें उतना ही रहा होगा। समझिए कितना खराब स्थिति थी। ईसा के आरंभिक काल तक इसके लगभग 13 करोड़ होने का अनुमान लगाया गया। 1650 ईस्वी तक जनसंख्या बढ़कर लगभग 55 करोड़ हो गई। वर्ष 1950 में विश्व की कुल जनसंख्या दो सौ इक्यावन करोड़ थी। इस प्रकार स्पष्ट है कि प्रागैतिहासिक काल में जनसंख्या वृद्धि की दर अत्यंत मंद थी, जो विभिन्न युगों में घटते बढ़ते लगभग स्थिर बनी रही। जितनी जनसंख्या पिछले 10 लाख वर्षों में हो पाई है, उसके 4 गुना से अधिक जनसंख्या ईसा के पश्चात 1650 वर्ष होने में लगा। 1650 वर्षों में चार गुना आबादी बढ़ा जितना 10 लाख वर्षों में आबादी बढ़े थे। और अगले मात्र 300 वर्ष में ही 1650 से 1950 वर्ष तक विश्व की जनसंख्या लगभग 5 गुनी हो गई। और अब देखिए तो प्रत्येक वर्ष में बढ़ जाते हैं।
और पिछले 50 वर्षों में यह पुनः लगभग ढाई गुना हो गई। इससे यह स्पष्ट है कि जनसंख्या की उल्लेखनीय वृद्धि आज से लगभग 400 वर्ष पहले आरंभ हुई और इसकी दर में निरंतर वृद्धि होती गई। जनसंख्या की तीव्र की सर्वाधिक वृद्धि बीसवीं शताब्दी में हुई ही हुई। अनेक देशों में यह वृद्धि इतनी तीव्र रही कि वे जनसंख्या विस्फोट की स्थिति में आ गए। 1650 ईस्वी में विश्व की कुल जनसंख्या लगभग 55 करोड़ थी, जो 100 वर्ष बाद 1750 ईस्वी में बढ़कर बहत्तर करोड़ हो जाती है। इस प्रकार 100 वर्ष में लगभग 30 परसेंट की वृद्धि हुई। अगले 100 वर्ष में जनसंख्या में चौरासी परसेंट की वृद्धि के परिणाम स्वरूप 1850 ईस्वी में विश्व की जनसंख्या 133 करोड़ तक पहुंच गई। पुनः 50 वर्ष में ये 33 करोड़ जनसंख्या और जुड़ गई, जिससे 1900 ईस्वी में विश्व की कुल जनसंख्या एक सौ छियासठ करोड़ होने की अनुमान मतलब कि हो गई थी। यद्यपि 1650 के पश्चात जनसंख्या की क्रमिक वृद्धि जारी रही, लेकिन 20वीं शताब्दी के आरंभ तक वृद्धि मंद गति से ही हो रही थी। इस मंद गति के कारण प्राकृतिक आपदाओं तथा महामारियों की सर्वव्यापकता थी। तो देखिए, विश्व जनसंख्या प्रतिशत में वृद्धि, तो सबसे अधिक वृद्धि कब हुआ है? तो यहाँ देखिए 1950 से 2000 में 144 परसेंट वृद्धि हुआ और बाकी सब में इससे कम ही है। 1950 से 2000 में 144 परसेंट और जहाँ 1650 से 1750 100 साल में मात्र 30 परसेंट आबादी बढ़ा था, वहीं यह 144 परसेंट मात्र 50 वर्ष में ही बढ़ गया। विश्व की जनसंख्या में वृद्धि यहाँ देखिए 1650 से 2005 तक की बात हो रही है। तो 2000 यहाँ देखिए वार्षिक वृद्धि दर है, तो सबसे कम अभी इधर वार्षिक वृद्धि दर कहाँ है? तो 1950 की देखिए यहाँ एक परसेंट थी, वहीं 2005 में एक दशमलव छः परसेंट यह वार्षिक वृद्धि दर है। और प्रतिशत वृद्धि लगभग पाँच परसेंट और करोड़ कितना बढ़ गया तो तीस करोड़। और लेकिन सबसे अधिक आबादी कहाँ बढ़ा था? उन्नीस सौ नब्बे में मात्र नब्बे करोड़ आबादी बढ़ गया था। ये सबसे अधिक अगर कहीं किसी दस वर्ष में अगर कोई आबादी बढ़ा है पूरी दुनिया में तो सबसे अधिक आबादी 1980 से 90 के दौरान बढ़ा था, लगभग 90 करोड़, उसके बाद घटता ही जा रहा है। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में विश्व की कुल जनसंख्या लगभग एक सौ छियासठ करोड़ हो गई थी। उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में ही कृषि का विकास, औद्योगिकरण, नगरीकरण, स्वास्थ्य तथा चिकित्सा सुविधाओं आदि में वृद्धि के परिणाम स्वरूप मृत्यु दर में उल्लेखनीय कमी आई और जनसंख्या वृद्धि तीव्र होने लगी। वर्ष 1990 में की एक सौ छियासठ करोड़ की जनसंख्या 50 वर्ष बाद 1950 में दो सौ इक्यावन करोड़ हो चुकी थी। 1960 तक विश्व जनसंख्या 300 करोड़ तक पहुंच गई और इस प्रकार यह 50 वर्षों में डेढ़ गुनी और 60 वर्षों में दो गुनी हो गई थी।
बीसवीं शताब्दी के मध्य तक जनसंख्या वृद्धि की वार्षिक दर सामान्यतः डेढ़ परसेंट से अधिक नहीं थी। कब बात हो रही है तो बीसवीं शताब्दी के मध्य तक, किंतु 1950-60 के मध्य में यह एक दशमलव नौ परसेंट और उसके पश्चात यह दो परसेंट से भी अधिक जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर हो गई थी। इस प्रकार वर्ष 1980 में विश्व की जनसंख्या 440 करोड़ हो गई थी। इस अवधि में जनसंख्या वृद्धि दर में कुछ कमी तो अंकित की गई थी, यानी एक दशमलव नौ परसेंट, जिसके फलस्वरूप विश्व की कुल जनसंख्या लगभग साढ़े पाँच सौ करोड़ हो गई थी, यानी पाँच सौ तीस करोड़। 1990 से 2000 तक के मात्र 10 वर्ष में ही जनसंख्या में 80 करोड़ की वृद्धि अंकित की गई थी। उपरोक्त आंकड़ों से क्या हमें समझ में आता है कि मध्यकाल के अंत तक जनसंख्या वृद्धि की गति अत्यंत मंद थी और आधुनिक काल में इसकी वृद्धि दर में क्रमिक वृद्धि होती गई। पिछले साढ़े तीन सौ वर्ष में विश्व जनसंख्या में लगभग दस गुने से अधिक की वृद्धि हुई है। सर्वाधिक वृद्धि बीसवीं शताब्दी में विशेषतः इसके उत्तरार्ध में हुई। इस प्रकार पिछले 100 वर्षों में जनसंख्या लगभग चार गुनी और अंतिम 50 वर्षों में ही तो ढाई गुनी हो चुकी है। हजारों वर्षों तक जनसंख्या वृद्धि के परिणाम स्वरूप 1820 ईस्वी में जनसंख्या एक अरब हो पाई थी। कब? तो 1820 की बात होती है। इसे दो अरब होने में 100 वर्ष का समय लगा था। इसके पश्चात यह अगले 40 वर्ष में ही तीन अरब हो गया और अगले 20 वर्ष में ही चार अरब, यानी 20 साल में ही एक अरब बढ़ गया। अगले 10 वर्ष में ही 1990 से 2000 में ही क्या हो गया, 1990 में पाँच अरब, यानी अब एक अरब होने में एक दस साल लगा, यानी 1980 से 90 में ही एक अरब बढ़ गया और आबादी पाँच अरब। इस प्रकार बीसवीं शताब्दी के अंत तक विश्व की जनसंख्या छः अरब को पार कर चुकी थी। विकासशील देशों में तीव्र जनसंख्या की कुछ कारण है, जैसे देखिए विकासशील देशों में जनसंख्या वृद्धि दर के उच्च होने की कुछ मौलिक कारण है, जैसे उच्च जन्म दर और गिरती हुई मृत्यु दर। इसके कुछ उत्तरदायी प्रमुख कारण हैं, जैसे विकासशील देश सामाजिक आर्थिक दृष्टि से पिछड़े हुए हैं और निर्धनता सर्वव्यापी है। पारिवारिक आय कम करने वाले सदस्यों पर निर्भर करती है। पारिवारिक आय किस पर? तो काम करने वाले वर्कफोर्स पर निर्भर करेगा। अतः निर्धनता के कारण अधिकांश देशों में बड़ी बड़े परिवार को प्राथमिकता दी जाएगी, इससे जन्म दर उच्च पाई जाती है। क्या कहा यहाँ पर पढ़ाया जाता है कि एक व्यक्ति के लिए बोझा और सब मिल जाएंगे तो उनके लिए क्या है, तो लाठी है। वही वाली बात है, जितना हाथ उतना काम। निर्धनता के कारण बच्चे शिक्षा ग्रहण करने के लिए विद्यालय नहीं जा पाते और अल्पायु में ही काम करने लगते हैं। परिवार की आय में वृद्धि करते हैं। निम्न जीवन स्तर के कारण उनके पालन पोषण पर अधिक व्यय तो नहीं हो पाता, अतः अधिक बच्चे परिवार पर भार नहीं समझे जाते हैं।
विकासशील देशों में पारंपरिक समाजों की बहुलता है, जिनमें रीति रिवाज, परंपराओं, रूढ़ियों आदि का विशिष्ट प्रभाव पाया जाता है। इनके कारण परिवार नियोजन तथा संतति निग्रह में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। कुछ धर्म तो ये कहते हैं कि ये तो अल्लाह मियाँ का then है, परिवार नियोजन के विरोधी हैं, जो जन्म दर को उच्च बनाने में सहायक हो जाते हैं। अशिक्षा और निर्धनता के साम्राज्य वाले इन देशों में उपयुक्त चिकित्सा तथा जन्म निरोधक साधनों की कमी पाई जाती है। अधिकांश जनता संतति निग्रह के कृत्रिम उपायों के प्रति अनभिज्ञ होने के कारण भी परिवार नियोजन में रुचि नहीं दिखाती है। पिछले चार से पाँच दशकों में चिकित्सा सुविधाओं के क्रमिक विस्तार से मृत्यु दर पर नियंत्रण होता गया और मृत्यु दर घटती गई, किंतु जन्म दर में कमी न होने से जनसंख्या की वृद्धि अधिक तीव्र होने लगी है। विश्व में जनसंख्या वृद्धि दर में प्रादेशिक भिन्नता है। देखिए 1975 से 2004 में विश्व में जनसंख्या वृद्धि की औसत वार्षिक दर एक दशमलव कितना तो छः परसेंट थी, लेकिन किंतु विश्व के विभिन्न भागों में इस वृद्धि दर में अधिक भिन्नता है। जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर शून्य से लेकर सात दशमलव दो तक पाई गई है। इसके विपरीत यहाँ देखिए लटाविया, हंगरी, बुल्गारिया और कनाडा की जनसंख्या में ह्रास की प्रवृत्ति देखी गई, यहाँ पर घट गया आबादी। जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर के अनुसार विश्व के समस्त देशों को चार श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है निम्न वृद्धि दर वाले देश, तो इसमें कौन आएंगे? संसार के विकासशील नहीं, डेवलप यानी विकसित, विकसित देशों में जनसंख्या की वृद्धि दर निम्न है। इन देशों में जनसंख्या की वार्षिक वृद्धि दर एक परसेंट से कम है। इन देशों में जन्म दर दस से पंद्रह प्रति हजार यानी एक हजार में दस से पंद्रह बच्चे ही जन्म लेते हैं और मृत्यु दर दस से अठारह व्यक्ति प्रति हजार है, जिसके परिणाम स्वरूप प्राकृतिक वृद्धि दर अधिक नीची है। अधिकांश विकसित देश जनांकीय संक्रमण की अंतिम अवस्था में है और जनसंख्या यहाँ पर स्थिर हो चुकी है, यानी इसका कर्व एकदम फ्लैट हो गया। विश्व में निम्न वृद्धि दर के प्रमुख क्षेत्र, तो देखिए यूरोप, यूरोप में United Kingdom, Germany, France, Switzerland, यूनान, Denmark, Netherland, Norway, Sweden, Austria, Poland, Belgium, Italy, पुर्तगाल, स्पेन, आयरलैंड, यूक्रेन, चेक गणराज्य, रूस। यानी कहा जाए कि पूरा का पूरा यूरोप। और एशिया में कौन, तो जापान। और मध्यम वृद्धि दर वाले क्षेत्र, ये देखिए यह, इसमें आपको विकासशील देश मिलेंगे। इसके अंतर्गत अधिकांश विकासशील देश आते हैं जिनकी वार्षिक जनसंख्या वृद्धि एक से दो परसेंट तक है। किंतु संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और आइसलैंड जैसे विकसित देश भी इसी वर्ग में हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जमीन अधिक है और उस अनुपात में वहाँ की जनसंख्या कम है।
जैसे विकसित देश भी इसी वर्ग में समाहित हैं। विकसित देशों में बाहरी आगंतुकों के कारण जनसंख्या वृद्धि कुछ अधिक हो गई है, अन्यथा प्राकृतिक वृद्धि दर अति निम्न है। विकासशील देशों में जन्म दर में ह्रास होने के परिणाम स्वरूप वृद्धि दर पहले से तो कम हुई है। मध्यम वृद्धि दर वाले प्रमुख देश एशिया में भारत, चीन, Korea, Myanmar, Cambodia, Vietnam, Thailand, Sri Lanka, Kyrgyzstan, ये सब क्या तो एशिया के हैं। दक्षिण अमेरिका में चिली, अर्जेंटीना, ब्राजील, ट्रिनिडाड आदि में और भी देश हैं वहाँ पर। मध्य अमेरिका में अल सल्वाडोर और कैरेबियाई द्वीप, और यूरोप में Iceland, Armenia, Azerbaijan, Albania, Malta और साइप्रस आदि देश आते हैं। और आगे देखिए, और यूरोप में तो Iceland, Armenia, Azerbaijan, Albania, Malta और साइप्रस। और अफ्रीका में मॉरिशस की आबादी मध्यम वृद्धि दर वाले में है। और ऑस्ट्रेलिया और उत्तर अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर अमेरिका में यूएसए और कनाडा भी इसी में शामिल है। और उच्च वृद्धि दर वाले क्षेत्र, तो इस श्रेणी के अंतर्गत आने वाले देशों में जनसंख्या की वृद्धि दर दो परसेंट से लेकर तीन परसेंट तक पाई जाती है। दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम एशिया, सहारा के दक्षिण में अधिकांश अफ्रीका और बृहदारक दक्षिण अमेरिकी देशों में जनसंख्या की वृद्धि दर उच्च है। पिछले दो दशकों में जन्म दर में ह्रास के परिणाम स्वरूप अनेक अफ्रीकी और एशियाई देश अति उच्च वृद्धि दर की श्रेणी से निकलकर इस श्रेणी के देशों में शामिल हो गए हैं। इस इन देशों में मृत्यु दर एक हज़ार व्यक्ति में पंद्रह व्यक्ति से कम पाई जाती है, किंतु जन्म दर अधिक है। प्रति एक हज़ार में बीस से तीस बच्चे जन्म ले लेते हैं। इस कारण क्या हो गया, उच्च वृद्धि दर वाले प्रमुख देश कौन कौन है तो देखिए आगे। एशिया में कहाँ तो आपको मिलेगा मलेशिया, ईरान, पाकिस्तान, मंगोलिया, तुर्की, इजराइल, बांग्लादेश, लाओस, नेपाल, फिलीपींस आदि। इसमें क्या अधिकतर इस्लामिक कंट्री है। केवल कौन है तो इजराइल को एक हटा दीजिए, मंगोलिया तो इसकी तो आबादी ही मात्र तीस लाख है, जिसको क्या लेना है छोड़िए। और नेपाल भी छोटा कंट्री है। आगे देखिए, और अफ्रीका में भी तो मिस्र, Algeria, Morocco, Nigeria, Zimbabwe, Congo, Cameroon, Sudan, Ethiopia, Uganda, Guinea, Chad, Mozambique, Namibia आदि भी इस्लामिक कंट्री है। लैटिन अमेरिका में वेनेजुए Mexico, Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Bolivia, Guatemala, Nicaragua, Haiti आदि। लेकिन फिर यहाँ पर हैती में ही एक आबादी बहुत ही सघन है, बाकी क्षेत्र में जो उनका क्षेत्रफल है उसके तुलना में आबादी कम है, फिर लेकिन जो वृद्धि दर है वो अधिक है। आगे देखिए, अब अति उच्च वृद्धि दर वाले क्षेत्र, तो विश्व के अनेक अल्प और अत्यल्प विकसित देशों में जनसंख्या की वृद्धि दर तीन परसेंट वार्षिक से भी अधिक है।
ऐसे अनेक देशों में जन्म दर अभी भी 40 व्यक्ति प्रति हजार से ऊपर है। मृत्यु दर में तीव्रता से ह्रास होने के कारण यह प्रति 20 माने यहाँ पर 20 व्यक्ति एक हजार जो जीवित व्यक्ति है उसमें मात्र 20 व्यक्ति ही मृत्यु को प्राप्त करते हैं और 40 नए बच्चे जन्म ले लेते हैं, जिससे जन्म जन्म दर बहुत तीव्र है। यहाँ पर उच्च, अति उच्च वृद्धि है। इससे प्राकृतिक वृद्धि दर अति उच्च है। सहारा के दक्षिण स्थित अधिकांश अफ्रीकी देश इसी श्रेणी में आते हैं, यानी ये नए नए मुख्य धारा से जुड़े वाले, जुड़ने वाले देश हैं। दक्षिण पश्चिम एशिया तथा उत्तरी अफ्रीका, अफ्रीका के मुस्लिम बहुल जनसंख्या वाले देशों में जन्म दर अपेक्षाकृत उच्च है, क्योंकि यहाँ प्रायः जन्म दर पर नियंत्रण नहीं है। मृत्यु दर में निरंतर ह्रास होने के कारण स्वभावतः जनसंख्या की वृद्धि दर अधिक ऊंची पाई जाती है। अति उच्च जनसंख्या वृद्धि वाले प्रमुख देश जैसे अफ्रीका में Kenya, Gabon, Tanzania, Zaire, Angola, Zambia, Niger, Malawi, Congo, Uganda, Libya. दक्षिण एवं दक्षिण पश्चिम एशिया में संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, करत sorry Qatar, Oman, Kuwait, Bahrain, Yemen, Jordan, Syria, Afghanistan, ये सारे के सारे क्या हैं? तो सारे के सारे इस्लामिक कंट्री हैं। और लैटिन अमेरिका में कोस्टा रिका और होंडुरास। आगे देखते हैं, अब हम लोग देखते हैं जनांकिकी संक्रमण की बात हो रही है, ट्रांजिशन। तो जनांकीय संक्रमण सिद्धांत किसी देश में जनसंख्या विकास का सामान्य विश्लेषण प्रस्तुत करता है, जो जन्म दर और मृत्यु दर के कालिक परिवर्तनों या संक्रमणों पर आधारित है। यह सिद्धांत यह स्पष्ट करता है कि दीर्घकाल में जनसंख्या का विकास किस प्रकार होता है। यह सिद्धांत आर्थिक एवं प्रौद्योगिकीय विकास और जनसंख्या के विकास में संबंध स्थापित करता है। जैसे जनांकीय संक्रमण सिद्धांत, इसमें क्या होगा? यह प्रतिपादित करता है कि आर्थिक विकास के साथ जनसंख्या विकास में परिवर्तन होता है। पिछले 200 वर्षों में औद्योगिकरण और नगरीकरण के परिणाम स्वरूप जनसंख्या विकास के मार्ग में संक्रमण यानी परिवर्तन की उत्पत्ति हुई है, जिसे जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाले कालानुक्रमीय परिवर्तनों के रूप में प्रकट किया जाता है। जनांकीय संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन नोटेस्टीन ने वर्ष 1945 में किया था। कौन तो याद कीजिए, नोटेस्टीन। नोटेस्टीन क्या किया था इन्होंने? जनांकीय संक्रमण सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उन्होंने पश्चिमी यूरोपीय देशों के अनुभवों का प्रयोग करके जनसंख्या के कालिक वृद्धि यानी समय के अनुसार वृद्धि प्रतिरूप का सामान्यीकरण जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाले कालानुक्रमीय परिवर्तनों के आधार पर किया। इस प्रकार यह सिद्धांत पाश्चात्य विकसित देशों में विगत 200 वर्षों से चली आ रही है। जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाले परिवर्तन की प्रवृत्तियों पर आधारित है। आगे देखिए, जी टी टिवार्था, इन्होंने क्या कहा? तो देखिए जी टी टिवार्था ने स्पष्ट किया है कि जनांकीय संक्रमण सिद्धांत जनसंख्या संबंधी आंकड़ों को इस प्रकार व्यवस्थित करता है कि इसे काल के संदर्भ में लगभग काल के संदर्भ में जनसंख्या परिवर्तन की क्षेत्रीय प्रक्रियाओं का विश्लेषण किया जा सके। कुछ लेखकों ने जनांकीय संक्रमण को की तीन अवस्थाओं को माना है। कौन? तो तीन अवस्था होता है, तो कुछ ने चार, कुछ लेखकों ने तो पांच अवस्थाएं भी मान ली हैं। नोटेस्टीन और थॉम्पसन, याद कीजिए, नोटेस्टीन और थॉम्पसन ने जनांकीय संक्रमण की तीन अवस्थाएं मानी है। कौन कौन? तो नोटेस्टीन और थॉम्पसन ने। तो वहीं सॉक्स और टिवार्था, याद कीजिए, टॉक्स सॉक्स और टिवार्था ने चार अवस्था तथा ब्लैकर और पीटर कॉक्स ने, ब्लैकर और पीटर कॉक्स ने पांच अवस्थाओं के अनुसार जनांकीय चक्र का वर्णन किया। नोटेस्टीन ने जनांकीय संक्रमण की तीन अवस्थाओं का प्रतिपादन किया था। कौन? तो नोटेस्टीन। कौन कौन है? देखिए, जनसंख्या में उच्च वृद्धि दर की अवस्था जिसमें जन्म दर उच्च होती है। दूसरा, जनसंख्या की वृद्धि दर में ह्रास की अवस्था जिसमें जन्म दर में कमी के कारण वृद्धि दर में ह्रास हो जाता है। तीसरा, जनसंख्या ह्रास की अवस्था जिसमें जन्म दर पुनः स्थापन दर से नीचे, यानी फर्टिलिटी रेट कितना होता है 2.1, लेकिन उससे भी नीचे चला जाए और मृत्यु दर निम्न स्तर पर स्थिर हो जाए, तो क्या होगा? कुल मिलाकर जनसंख्या घट जाएगा। यहाँ पर देखिए फेज वन, तो phase one, phase two, phase three. तो फेज वन में क्या है? जन्म दर प्रति हजार, तो इसमें फेज वन में जन्म दर 40 व्यक्ति है, उच्च जन्म दर, और मृत्यु दर भी तो इस समय उच्च ही है, लेकिन निम्न वृद्धि दर के साथ कम जनसंख्या भी होती है। तो यह बाद में देखेंगे, पहले यहाँ देखिए फेज वन में क्या है, तो उच्च जन्म दर, उच्च मृत्यु दर। फेज टू में जन्म दर स्थिर हो रहा है, परंतु मृत्यु दर क्या हो गया, अब मृत्यु दर कम होने लगी। तीसरे का दूसरे का अवस्था देखिए, इसमें जन्म दर घटने लगा और मृत्यु दर भी घट गया। और फेज तीन में क्या होगा कि इसमें जनसंख्या का ह्रास होगा। कैसे? क्योंकि जन्म दर भी घट गया और मृत्यु दर तो फिक्स है, अतः जनसंख्या इसमें घट जाएगा। और इसको और बारी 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 से बांट देंगे तो यह phase one, phase one, phase two, phase three, phase four and phase five भी हो सकता है। जीडी या यह देखिए, जीडी टिवार्था के अनुसार सामान्यतः प्रत्येक स्थान पर मनुष्य प्रजनन क्रिया में समान रूप से संलग्न होता है, किंतु सांस्कृतिक दृष्टिकोण से उसके व्यवहार में एक स्थान से दूसरे स्थान पर पर्याप्त भिन्नता पाई जाती है। मनुष्य के इसी द्वंद्व प्रकृति के कारण भिन्न भिन्न प्रदेशों में जनांकीय संक्रमण की अलग अलग अवस्थाएं मिलती है। सांस्कृतिक भिन्नता के कारण प्रदेशों में जनसंख्या की जन्म दरों में अंतर पाया जाता है। इसी प्रकार जन्म दर और मृत्यु दर में होने वाले कालिक परिवर्तन के फलस्वरूप जनांकीय संक्रमण की विभिन्न अवस्थाएं उत्पन्न होती हैं, जो प्रायः कालानुक्रम के अनुसार होती हैं। इन्हीं कारणों से वर्तमान में संसार के विभिन्न देशों में जनांकीय संक्रमण की भिन्न भिन्न अवस्थाएं हैं।
जन्म दर और मृत्यु दर के पारस्परिक परिवर्तनशील संबंधों से उत्पन्न प्रतिरूपों के अनुसार जनांकीय संक्रमण की पांच अवस्थाएं अपेक्षाकृत अधिक स्पष्ट है। पहला, उच्च अस्थायी अवस्था। इसमें क्या होगा कि जन्म दर हाई है और मृत्यु दर हाई है दोनों। दूसरा, प्रारंभिक वर्धमान अवस्था। इसमें क्या होगा कि जन्म दर तो उच्च रहेगी लेकिन मृत्यु दर घट जाएगी, तब क्या होगा, इसमें भी तो आबादी, इसमें जनसंख्या बढ़ेगी। तीसरा, उच्च उत्तर वर्धमान अवस्था। इसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों में दोनों में ह्रास हो रहा है और मृत्यु दर निम्न स्तर पर होगी लेकिन फिर भी आबादी बढ़ेगी। तीसरा, निम्न अस्थायी अवस्था। इसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्न स्तर पर चला गया है, दोनों बराबर हो गया है, यानी आबादी अब फिक्स है, अस्थायी हो रहा है। और चौथा है ऋणात्मक जनसंख्या दर, यानी इसमें जन्म और इतना व्यक्ति का हो गया तो मर गए इससे अधिक व्यक्ति, तो क्या होगा, यह निगेटिव ग्रोथ में चला जाएगा। उपरोक्त जनांकीय संक्रमण की अवस्थाओं का निर्धारण जन्म दर और मृत्यु दर में परिवर्तन के आधार पर किया गया है। जनसंख्या वृद्धि के विचार से संक्रमण की तीन अवस्थाएं होती है, जिसमें रेखाचित्र में वर्णित द्वितीय और तृतीय अवस्था को एक साथ मिलाकर देखा जाता है। आगे बढ़ते हैं। उपरोक्त जनांकीय संक्रमण की अवस्थाओं का निर्धारण जन्म दर और मृत्यु दर में परिवर्तन के आधार पर किया गया है। जनसंख्या वृद्धि के विचार से संक्रमण की तीन अवस्था होती है, जिसमें रेखाचित्र के अनुसार देखेंगे हम लोग। जनांकीय संक्रमण सिद्धांत की अवस्था, तो पहली कौन अवस्था है, उच्च अस्थायी अवस्था। इसमें क्या होगा, यह जनांकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था है, जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों हाई है। दोनों में अंतराल कम होने के परिणाम स्वरूप क्या है, तो जनसंख्या अस्थायी है, लगभग अस्थायी। जनांकीय विकास की इस आरंभिक अवस्था में जन्म दर 35 बच्चे प्रति हजार से अधिक तथा लगभग स्थिर है, क्योंकि मृत्यु दर भी तो उतनी ही हो रही है। विज्ञान, चिकित्सा तथा प्रौद्योगिकी के विकास के अभाव में प्राकृतिक प्रकोपों और बीमारियों एवं महामारियों पर नियंत्रण न होने से इस अवस्था में मृत्यु दर भी उच्च हो जाती है। किंतु स्थानांतरण में से इसमें कुछ अंतर भी मिलता है, किंतु अवस्था में जन्म दर लगभग अस्थायी होती है, किंतु मृत्यु दर घटती बढ़ती रहती है, जिसके परिणाम स्वरूप जन्म दर और मृत्यु दर एक दूसरे के संदर्भ में ऊपर नीचे होते रहते हैं। अंततः जन्म दर मृत्यु दर से कुछ अधिक होती है, जिससे जनसंख्या अति मंद गति से बढ़ती है। उन्नीसवीं शताब्दी के विश्व पूर्व यानी उससे पहले विश्व के लगभग सभी देश जनांकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था में थे। उस समय उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर के कारण जनसंख्या लगभग अस्थायी होती थी।
और कभी-कभी महामारी, संक्रमण, बीमारियों, अकाल और अन्य प्राकृतिक प्रकोपों के कारण मनुष्यों की अधिक मृत्यु हो जाने से जनसंख्या पहले से घट भी जाती थी। तभी हम लोग पढ़ते हैं दो हज़ार उन्नीस सौ इक्कीस में कि उसको क्या कहा जाता है, तो महान विभाजन रेखा, क्योंकि उस समय देश की जनसंख्या घट गई थी। उन्नीसवीं शताब्दी के आरंभिक दशकों में कुछ देशों ने इस अवस्था से निकलकर द्वितीय अवस्था यानी प्रारंभिक वर्धमान जनसंख्या में प्रवेश किया। आधुनिक विज्ञान एवं तकनीक के विकास तथा यातायात और संचार माध्यमों के प्रचार से अत्यंत पिछड़े हुए क्षेत्रों में भी आयातित दवाओं का कुछ प्रयोग होने लगा, जिससे क्या होगा, स्वाभाविक है मृत्यु दर में कमी आ जाएगी। और यही कारण है कि वर्तमान में संभवतः विश्व का कोई भी देश जनांकीय संक्रमण की प्रथम अवस्था में नहीं है, यानी सब जगह या तो जनसंख्या बढ़ रही है तो खूब बढ़ रही है, और नहीं तो बिरले ही कुछ देश है जहाँ पर जनसंख्या स्थिर है या निगेटिव है। दूसरा, प्रारंभिक वर्धमान अवस्था, यह जनांकीय संक्रमण की द्वितीय अवस्था है जिसमें जन्म दर उच्च और लगभग अस्थायी होती रहती है, किंतु मृत्यु दर में ह्रास होने के कारण क्या होगा, कुल जनसंख्या में वृद्धि होगी। इस अवस्था में जन्म दर प्रति हजार पैंतीस या उससे ऊपर हो सकती है, किंतु मृत्यु दर मात्र 25 से 15 व्यक्ति हो जाता है प्रति हजार के मध्य पाई जाती है। अतः क्या होगा, आबादी एकदम उसका कर्व और ऊपर की तरफ जाएगा। मृत्यु दर में ह्रास के अनेक कारण उत्तरदायी हैं, जैसे इसमें अब पोषण, सफाई, स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार, बीमारियों पर नियंत्रण तथा राजनीतिक अस्थायित्व के कारण युद्ध में कमी आदि प्रमुख कारण है। वर्तमान में अनेक विकासशील देश इसी अवस्था से गुजर रहे हैं तथा इस अवस्था में जनसंख्या तीव्रतर गति से बढ़ती जा रही है। जैसे अफ्रीका के बहुत सारे देश, Ethiopia, Ghana, Morocco, Nigeria, Sudan, Tanzania, Uganda तथा जायरे। एशिया में अफगानिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, म्यांमार यानी बर्मा, नेपाल आदि देश जनांकीय संक्रमण की द्वितीय अवस्था में। यहाँ 1990 के दशक में जन्म दर पैंतीस दशमलव पाँच दो प्रति दस हजार के मध्य था। कीनिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान आदि कुछ देशों में तो मृत्यु दर पंद्रह प्रति व्यक्ति, प्रति व्यक्ति, सॉरी, पंद्रह प्रति हजार से भी नीचे आ गई है, किंतु जन्म दर तो अभी भी वहीं पर लोग अटके हुए हैं। और उत्तर वर्तमान अवस्था, इसमें क्या होगा कि जन जनांकीय संक्रमण की यह तृतीय अवस्था है में जन्म दर में भी ह्रास होने लगता है और मृत्यु दर में तीव्र ह्रास से वह निम्न स्तर पर आ जाती है। यानी जन्म दर भी ह्रास और मृत्यु दर में भी ह्रास, लेकिन जन्म दर अभी भी अधिक है, जिसके परिणाम स्वरूप जनसंख्या वृद्धि दर पहले से तो इसमें कम हो जाएगी। इस अवस्था में जन्म दर 20 प्रति हजार है और मृत्यु दर 15 प्रति हजार है, तो क्या होगा, फिर भी तो आबादी पाँच बढ़ ही गया ना।
इस अवस्था में औद्योगिक और नगरीय समाज विकसित होते हैं, जिसमें बच्चों के पालन पोषण तथा शिक्षा आदि पर बढ़ते भार से लोगों में परिवार नियोजन के प्रति जागरूकता में वृद्धि होती है और वे विभिन्न कृत्रिम उपायों से परिवार को सीमित करने का प्रयास करते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप जन्म दर में ह्रास होने लगती है। जनांकित संक्रमण की यह अवस्था मुख्यतः अफ्रीका, एशिया और लैटिन अफ्रीका के विकासशील देशों में पाई जाती है। अफ्रीका में अल्जीरिया, मिस्र और दक्षिणी, दक्षिण अफ्रीका में, एशिया में Malaysia, Bharat, Philippines, Sri Lanka, Thailand, तुर्की आदि और लैटिन अमेरिका में अर्जेंटीना, ब्राजील, चिली, कोलंबिया और उत्तर अमेरिका में मैक्सिको, फिर दक्षिण अमेरिका में पेरू, वेनेजुएला आदि देशों में जनांकीय संक्रमण की तृतीय अवस्था में गुजर रहे हैं। इन देशों की जन्म दर बीस से पैंतीस प्रति हजार है, वहीं मृत्यु दर घटकर पंद्रह प्रति हजार से भी, माने एक हजार में पंद्रह व्यक्ति से भी नीचे आ गया है। और निम्न अस्थायी अवस्था, यह जनांकीय संक्रमण की चतुर्थ अवस्था है जिसमें जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्न स्तर पर पहुंचकर लगभग स्थिर हो जाती है, जिससे जनसंख्या अस्थायी हो जाती है और जनसंख्या वृद्धि लगभग रुक जाती है। इस अवस्था में जन्म दर की तुलना में मृत्यु दर अधिक स्थित स्थिर होती है। बच्चों के पालन पोषण, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि पर बढ़ते खर्च और उच्च जीवन स्तर के प्रति सजग होने के कारण लोग कृत्रिम साधनों के प्रयोग से परिवार को सीमित करने हेतु प्रयत्नशील रहते हैं, जिससे जन्म दर नियंत्रित और निम्न पाई जाती है। जहां एक चिकित्सा विज्ञान और एफ सॉरी फर्टिलाइजेशन चिकित्सा विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकसित होने से महामारियों और बीमारियों पर नियंत्रित नियंत्रण पाया जाता है, हो जाता है। वहीं दूसरी ओर उच्च स्तरीय पोषण की सुविधाएं विद्यमान है। इसके प्रभाव में मृत्यु दर घटकर निम्न स्तर तक पहुंचकर अस्थायी हो जाती है। इस प्रकार विकसित और औद्योगिक और नगरीकृत समाज में जन्म दर और मृत्यु दर दोनों निम्न स्तर पर पहुंच जाती है। संक्रमण की चतुर्थ अवस्था में केवल विकसित देश आते हैं, जहां औद्योगिकरण और निम्नीकरण की का स्तर उच्च है और तकनीकी विकास भी उच्चतम स्तर पर है। उत्तरी अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा, रूस सहित यूरोप के अनेक देश, Great Britain, France, Germany, Italy, Poland, Belgium, Sweden, Hungary, check गणराज्य, यूक्रेन, स्पेन आदि आते हैं। एशिया में जापान और चीन तथा ऑस्ट्रेलिया जनांकित संक्रमण की चतुर्थ अवस्था में है। जन्म दर में तीव्र ह्रास से चीन अभी पिछले दशक में ही इस अवस्था में प्रविष्ट हुआ है। आगे देखिए, स्मरणीय है कि जनांकित संक्रमण की प्रथम अवस्था में भी जनसंख्या लगभग स्थिर रहती है, किंतु यह उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है। आगे बढ़ते हैं।
संक्रमण की चतुर्थ अवस्था में भी जनसंख्या स्थिर होती है, किंतु यह निम्न जन्म दर और निम्न मृत्यु दर का परिणाम होती है। इस प्रकार प्रथम अवस्था जनसंख्या के उच्च स्थायित्व और चतुर्थ अवस्था निम्न स्थायित्व को प्रकट करती है। प्रथम अवस्था में जन्म दर लगभग स्थिर और मृत्यु दर घटती बढ़ती है, किंतु इसके विपरीत चतुर्थ अवस्था में मृत्यु दर तो स्थिर है और जन्म दर परिवर्तनशील है। जनांकीय संक्रमण की पांचवी अवस्था भी दिखती है, जिसमें जनसंख्या वृद्धि ऋणात्मक हो, जैसे इटली और ग्रीस की बात आती है। सिद्धांत का मूल्यांकन देखते हैं तो जनांकीय संक्रमण मॉडल विश्व में जनसंख्या विकास के इतिहास का एक बृहद स्तरीय सामान्यीकरण प्रस्तुत करता है। इसके द्वारा जनसंख्या परिवर्तन की विभिन्न अवस्थाओं का सामान्य विश्लेषण किया जाता है। इसमें संबंधित कुछ प्रमुख तर्क भी हैं, जैसे जनांकीय संक्रमण मॉडल पाश्चात्य देशों के जनसंख्या विकास संबंधी अनुभवों पर आधारित है, न कि पूर्वी देशों के, जो जन्म दर और मृत्यु दर के निश्चित संबंध और उनके उनसे उत्पन्न संक्रमण अवस्थाओं की व्याख्या करता है। अल्प विकसित और विकासशील एशियाई, अफ्रीकी और लैटिन अमेरिकी देशों की जनसंख्या विकास में यह संकल्पना अधिक सार्थक एवं उपयोगी नहीं है। विश्व के विभिन्न देशों के विकास का घटनाक्रम निश्चित रूप से पाश्चात्य देशों के घटनाक्रम तथा अवधि से उल्लेखनीय रूप से भिन्न रहा है। अतः यह स्वाभाविक है कि यह मॉडल विश्व के सभी देशों के लिए समान रूप से उपयोगी न हो। जनांकीय संक्रमण की गति और अवधि विभिन्न प्रदेशों में एक समान नहीं पाई जाती है, अतः यह मॉडल जनसंख्या परिवर्तन का समान मॉडल नहीं हो सकता है। आगे देखिए, विकासशील देशों में जनसंख्या की व्याख्या के लिए पाश्चात्य देशों के अनुभवों पर आधारित मूल जनांकीय संक्रमण मॉडल में उल्लेखनीय परिवर्तन की आवश्यकता है, क्योंकि इसके इनके आर्थिक, सामाजिक, प्रौद्योगिकी आदि के विकास की गति एवं दिशा पाश्चात्य देशों में सर्वथा भिन्न रही है। और द्वितीय विश्व की बात होती है, द्वितीय विश्व यदि पूर्वी यूरोप के देशों में जनांकीय संक्रमण काल का आरंभ बीसवीं शताब्दी के आरंभ में हुआ था। उनमें से अधिकांश देशों में जनसंख्या विस्फोट अवस्था द्वितीय अवस्था का सामना किए बिना ही वर्ष 1940 तक तृतीय अवस्था में प्रवेश कर गया। इस प्रकार इन देशों में भी यह मॉडल सार्थक या प्रयोजनीय नहीं है। प्रथम विश्व के देश तो कौन है? तो पाश्चात्य में प्रजनन दर स्तर विश्व के अन्य देशों के समान उच्च कभी नहीं था और उनका जनांकीय परिवर्तन सामान्यतः वहाँ के सामाजिक, आर्थिक और प्रौद्योगिकी के विकास से संयुक्त रहा है। किंतु द्वितीय एवं तृतीय विश्व के देशों के जनांकीय विकास पर स्थानीय संस्कृतियों, जलवायु आदि का भी महत्वपूर्ण प्रभाव देखा गया है। उपयुक्त कमियों के होते हुए भी जनांकीय संक्रमण सिद्धांत एक उपयोगी संकल्पना है, जिसके आधार पर भूगोलवेत्ता विश्व के विभिन्न देशों के जनांकीय संक्रमण की दशाओं का प्रदर्शन करके जनसंख्या विकास की क्षेत्रीय भिन्नता का विश्लेषण कर सकते हैं। अब आगे देखिए, अब आगे क्या है, जनांकीय संक्रमण का प्रादेशिक प्रतिरूप।
तो यहाँ हम लोग अब इसको अगले वीडियो में लाएंगे क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि अगले बार हम लोग यह जो जनसंख्या भूगोल का टॉपिक है इसको समाप्त कर देंगे। तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि हमारा यह प्रयास अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।